नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल रोचक फैक्ट 003 में अरत देवी देवताओं की धर्ती है यहाँ पर कई प्राचीन और चमतकारिक मंदिर हैं देश में अलग-अलग देवी देवताओं के बहुतेरे मंदिर देखने को मिलते हैं मंदिर अपनी संस्कृति और मानिताओं के लिए पूनी दुनिया में परसिद्ध हैं इसके अलावा भारत में कई हजारों साल पुराने बेहद रहस्य में मंदिर आज भी मौजूद हैं यह कैसे ही प्राचीन मंदिर के बारे में आपको पताते हैं तरिफ उनलावा द कि गया है मंदिर को कहानियां जुड़ी हुएं जिनके बारे में जानने की इच्छा हर किसी की होती है इसे मंदिर के बनावड भी बेहत क्वब्सूरत है इसके खंब पर सांदार नकासी की गई है जो इसकी सुन्दरता को और बताया जाता है कि इस भूपसूरत मंदिर को निर्मार करने वाले कारीगरों के उस समय हाथ कटवा दिये गही थे लेकिन इसका कोई सबूत नहीं विलता है इस मंदिर में कई ऐसे रहसी हैं जिनमें एटों के अंदर मौझूद कुफावी सामीर है रात के अधेरे में रोशनी निखाई देती है महाँ पर और पाहिल की जनकार के आवाज भी आती है बताया जाता है कि यह आवाज दो किलो मिटर दूर तक सुनाई देती है इस्थानी लोग बताते हैं यह पाहिल के आवाज रानी राजवंसी कुवर की है मंदर का निर्मार लगबर डेड़ एकड़ जमीन में किया गया है और इसके बनावट आगरा के ताज मेहल से मिखती जूरती है आज आता है कि रानी राजवंसी कुवर ने मंदर को बनाने वाले चारों कारीगरों के हाथों को कटवा दिया था वह उन्होंने ऐसा इसलिए किया कि इस मंदर की तरह कोई और मंदर वे ना बना सके मजदूरों के परिवारों की देखभाल पूरी उम्र रानी ने की थी मंदिल के पीछे दीवार पर इसका निर्माण करने वाले मजदूरों की पर्तिमाएं बनाई गई हैं जो इस बात की सबूत हैं इस मंदिर के सोने के मुकट और सोने के आउशन्ट चोरी हो गए हैं यह भी कहा जाता है कि इनको दबंगों ने कपजा कर लिया है। बताया जाता है कि मंदिर के तहखाने में अकूत खजाना है लेकिन इसके भीतर जाकर वापस आना मुस्किल है। इसमें जहरीडे साब रहते हैं जो लोगों को सिकार बना लें। इस मंदिर से जुड़े कई रहस्यों से आज तक भी परदार नहीं उठाया है। आपको कैसी लगी आप हुमारे चैनल को लाइक करें। चैनल को सब्सक्राइब करें। बैल आइकन की गंटी प्रेस करें। आपका किमकी समय हमें देने के लिए धन्यवाद नमस्कार।